हेलो रिवन वेल्कम तो जिकेट्रिक्स इस वीडियो में हम सुभाज चंदर बॉस से सम्मंदित जितने भी सेलेक्टेट कुश्चन समंदते हैं वो सब भी देखेंगे सुभाज चंदर बॉस काफी इंपोर्टन टॉपिक है इंडियन हिस्ट्री का तो वीडियो बी केरफुल लाइक और शेयर जरू करना चैनल पढ़ने हैं चैनल को सब्सक्राइब करें पास मने वाल बेल एकनल जरू स्ट्राट करें ताकि आपको टाइम पर डिवक्षिन मिते रहें चलिए स्टाट करते हैं फंस कुशिन दे रखाएं सुभाज चंदर बॉस का जनम कब हुआ था त अप्संट याँ पर सहिए इनकी पित जी का नाम किया था इनकी पिता जी का नाम था जानकी नात बॉस और इनकी माता जी का नाम था परभावती लिए फ्याजन रखें इंप्परटेंट है उन्स कूशन देर खाएं नेटाजी सुभास चंद्र बॉस का जनम कहां पर हुआ था तो नेताजी सुभास्चंद्र बॉस का जन्म हुआ था कटक ओडिसा में ऑप्शन नमर बी यहां पर सही है यह आप ध्यान रखें इंपोर्टेंट है फिर नेक्स आगे देखते हैं सुभास्चंद्र बॉस ने इंग्लेंड में कौन सी परिक्षा उत्तिन की तो सुभास् विश्व विद्याले से यह परिक्षा इन्होंने उत्तिन की थी बाद में इन्होंने यह जो परिक्षा उत्तिन की ICS की इन्होंने इसको छोड़ दिया था और बाद में अस्वय गंदोलन में यह सामिल हो गए थे यह फेक्ट आप ध्यान रखना इंपोर्टेंट है आगे 2021 में इके genetic को प्रिंस ओफ वेल्श का विरोध करने के करण कित्रन्जन दासय और सुभास संद्र बष को जेल भीजा गया था यह फेक्ट आप धियान रख साथंaten के प्रिंस ओफ वेल्स के विरोध के करण चित्रण जन्दास और निताजी दोनों को जेल बेजा गया था और निताजी को कुल इग्यारवाल जेल बेजा गया था ये फ्यक्ट भी आप साथ ध्यान रखें इंपोर्टेंट है फिर नेक्स्ट आगे देखते हैं आगे दे रखा है नेताजी सुभास्चंदर बोस गांधी जी से कहां भी मिले थे तो नेताजी सुभास्चंदर बोस गांधी जी से मिले थे मुंबव में और देट में बात करें कि कब मिले थे तो 20 जुलाई 1921 को मिले थे ये फ्यक्ट आप ध्यान रखें 20 जुलाई 1921 को मिले थे गांधी ज आगे दे रखाएं नेता जी सुभाश्चंद्र बॉस All India Youth Congress के अध्यक्स कब सुने गए थे तो All India Youth Congress के अध्यक्स चुने गए थे 1923 में आप्शन नमर्ब यहां पर सही है यह आप ध्यान रखें इंपोर्टेंट है और नेता जी एक समाचार पत्र निकालते थे उसके भी आप ध्यान रखें तो इन्होंने 1921 में एक समाचार पत्र निकाला था बांगलार कथा तो यह आप ध्यान रखें इंपोर्टेंट है यह भी 938 में कॉंग्रेस के हरिपूर अदिवेशन के अधिक्स चूने गये थे सुभास्चंद्र बोस घ्यां रखे और जो यह हरिपूर अधिवेशन है इसको भारत का पर्थम ग्रामिन अधिवेशन भी कहते हैं कॉंग्रेस का पर्थम ग्रामिन अधिवेशन ये आप ध्यान रखे इसके अलावा कॉंग्रेस अधिवेशनों के दो बार अध्यक्स रहे थे सुभास्चंद्र बोस और हरीपुरा अधिवेशन में जो प्रांतों में प्रज्यमंड़ी अंधुलन चले थे उनको बड़ावा दिया गया था तो ये आप ध्यान गया गया थे सुभास्चंद्र बोस और यीआ पर सहीँ लिए पर ध्यान के इंथमान ने तो फर्से बार 트ो वार थे सुभास्चंद्र बोसफ द्यान रखना ह 될 दो बार चुशन ने को और जो सेकेंड बार जब ये चुने गए थे तब गांधी जी ने पट्टा भी सिता रमया को समर्थन दिया था लेकिन गांधी जी के समर्थन के बावजुद भी सुभास चंदर बोस इसमें जीत गए थे बाद में इन्होंने कॉंग्रेस के अधिक्षपद से इस्तिफद दिया तो ये फैक्ट आपको ध्यान रखने इंपोर्टेंट एक्जम में कई बार इसे समधित कुशन पूछे हुए हैं और जब इन्होंने कॉंग्रेस के अधिक्षपद से इस्तिफद दिया तब अधिक्षपद बनाय गया था राजेंदर परसाद को ये फैक्ट आप साथ में forward block की स्थापना कब की तो कब की ये की थी option में बläंभी यां पर सही है 1949 में मोश्ट इंपोटेंट क्योंसन हैं कभी कवार एक्जम में ये भी पुचाता है कि forward block की स्थापना किस ने कि managing और कभ की तो इसकी स्थापना की थी एक मई 1949 को नेताजी सुभाशंदर बोश ने और इसका उद्धिश्य क्या था फॉरवर्ट ब्लोग का इसका उद्धिश्य था ससस्त्र संगर्श द्वारा सुतंता प्राप्त करना यह आप ध्यान रखें नेक्स दे रखाएं नेताजी सुभाशंदर बोश ने 2 नवमबर 1941 को सवतंतर भारत केंदर के इसका प्राप्त का पर की थी तो यह की थी नोँने बर्लीन में इसकी स्थापना उप्शन आप सही है यह आप ध्यान रखें बर्लीन का पर एई बर्लीन है जन्मनि में और वहीं पर इन्नोंने जर्मिनीन में ही ती यह व्याग जितने भी है इस आप ध्यानर किये नेक्स देखते हैं नेता जिसुपासचंदर बोस्त ने आजाद हिंद फाज की जो बागदओर संभाली वह कब संभाली तो इन्होंने आजाद हिंद फाज की बागडोर संभाली थी उनीसो तैयलिस में तो यहां पर option नमेर डी यहां पर सही है यह आपको ध्यान रखना है 1923 में सिंगापूर में रास्विहारी बॉस से यह मिले थे और बाद में रास्विहारी बॉस ने इनको आजाद हिंद फोज की बागडोर संभालने को बोला यह आप ध्यानरा के important है आगे दे रखाएं आजाद हिंद फौज ने दिल्ली चलो का नारा कब दिया तो आजाद हिंद फौज ने दिल्ली चलो का नारा दिया था option number A.A. पर सही है 1925 में यह आप ध्यानरा के important है सुभास्चंदर बौज ने 1923 में तो आजाद हिंद फौज की बागरोर संबली और एक साली बाद में आजाद हिंद फौज ने नारा दिया था दिल्ली चलो नारा 1925 में यह फैक्ट आप ध्यानरा के important है next video आगे देखते हैं आगे देखाएं तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजा दिदूंगा यह नारा किसका था यह था सुभास्चंदर बौज का कई बाद एक्जाम में पूछा हुआ है यह आपको ध्यान रखना है आगे देखाएं सुभास्चंदर बौज की वायू यान दुर्गटना में मृत्यू कब हुई थी तो सुभास्चंदर बौज की वायू यान दुर्गटना में मृत्यू हुई थी 1945 में option भी यहां पर सही है factual date की बाद करें तो 18 अगस्त 1945 को अब इनकी जो यह मृत्यू हुई थी वो हुई थी वायू यान दुर्गटना के तहत रूश जाते समय फार्मोसा द्वीपर ताइपे ठीक है तो यह आपको ध्यान रखना important है और इनकी मृत्यू के जो परमान है वो अभी तक सही तरह से मिले नहीं है तो लेकिन फिर भी यह देट माने जाती है 18 अगस्त 1945 तो यह आपको ध्यान रखने है important है next देखते है फिर नेता जी को मलनो प्रांत भारत रतना देने की गोशना कब की गई थी यह की गई थी 1992 में option number C यहां पर सही है लेकिन यह इनको भारत रतना दिया नहीं गया था क्योंकि सुप्रियम कोड ने मना कर दिया कि इनकी जो मिल्तियों के जो प्रमान है वो अभी तक सही तरह से मिले नहीं है बस गोशना की गई थी उनीसो बराणमे में देने की तो यह आप ध्यान रखे important है नेक्स दे रखा है कौन सी पुस्तक सुपास्चंद्र बॉस्क की द्वारा नहीं लिखी गई तो यहां पर सही आंसर होगा option बर ए my truth my truth पुस्तक है इंद्रागंदी की बाकी जो दे रखा है the Indian struggle, तरुनर, स्वपन और an Indian pilgrim यह तीनों पुस्तक है सुपास्चंद्र बॉस्की और जो सब से निज़े रखी है an Indian pilgrim यह इनकी आत्मकता है सुपास्चंद्र बॉस्की अगर exam में इस्तर का question आए कि सुपास्चंद्र बॉस्की आत्मकता कौन सी है तो आप ध्यान रखे an Indian pilgrim जितने भी यह भारत के परमुक सोतंता से नानी है उनके समन्द में जितने भी उनकी महतुपन पुस्तक है उससे से रिलेटेड मैंने अलगी वीडियो बना दिया है नहीं देखा है तो चैनल को विजिट करके वो जरू देखे है तो चलिए फिर next आगे देखते है सुभास्चंद्र बोस को देशनायक कहते है तो देशनायक इनको कौन कहते है तो इनको देशनायक कहा था रविंदना टैगोर ने most important question यह आप त्यान रखे option number B यहांपर से होगा आगे देखा है नेता जी सुभास्चंद्र बोस की रहश्य में गुमसुद्गी की जाज किस आयोगने की थी यह question भी कई बार एक्जमें पूछा हुआ है तो उनकी रहश्य में गुमसुद्गी की जाज की थी मुखर जी आयोगने option number A यहांपर correct होगा next question देखा है किनों ने सुभास्चंद्र बोस को देश भक्तों का देश भक्त कहा था तो सुभास्चंद्र बोस को देश भक्तों का देश भक्त कहा था गांदी जी ने option number A यहांपर correct होगा यह आप ध्यान रखे है आगे देखा है जे हिंद का नारा किस ने दिया तो जे हिंद का नारा दिया था सुभाश्चंदर बोश ने option number B यहांपर सही है next देखते हैं सबसे पहले किस ने सुभाश्चंदर बोश को नेता जी कहा था most important question है यह आप ध्यान रखे है सुभाश्चंदर बोश को सबसे पहले नेता जी कहा था महात्मा गांदी ने option number A यहांपर correct होगा next दे रखा हैं नेता जी किस विचारदा रख के विरोधी थे तो नेता जी विरोधी थे यहापर option में दे रखे हैं गरमपंती या फिर नरमपंती तो यह आपको बताना है इसका सही answer होगा नरमपंती नेता जी नरमपंती विचारदा रख के विरोधी थे तो यहापको ध्यान रखना है option number B यहाँपर सही होगा तो friends यहाँपर जितने भी important question बनते हैं सुभास चंद्रबास से वह हमनें discuss की है तो वीडियो आपको कैसा लगा है अगर अच्छा लगा है तो like course यह जरू करें और आपको किस topic पर वीडियो चाहिए आप बता सकते हैं और राजस्तान की करनाट अफर का वीडियो मैं आपके लिए अगले वीडियो में लेकर आ जाओंगा काफे अधिक request आई थी कि करनाट अफर का वीडियो बना जाए नेक्स्ट बंद का तो मैं आपके लिए लिए लिखा जाओंगा और आपके exam से related first grade exam से related playlist बना रखी है playlist में जितने भी वीडियो है वो आप जरू देखें exam से पहले अधिक साथिक questions जरू लगए इससे आपको आपकी तेहरी का पता चलेगा और exam exam के question आते हैं उसका भी पता चलेगा मैं question मिलाने के लिए इसलिए गयता हूँ क्योंकि मैंने काफी अधिक experience लिया है उन लोगों से जिनका selection हुआ है और उन्हांने बोला है कि हमारा selection का राज है कि हमने पढ़ाई भी की है और exam से पहले अधिक से अधिक questions लगाए है अधिक से अधिक questions लगाओ आपको आपकी तेहरी का हमें साथ पता चलता रहेगा और आपको demotivate तब तक नहीं होना है जब तक आप selection sure न हो जाए तो friends इस वीडियो में इतना ही है से यह जरू करना इस वीडियो में इतना ही है thank you thank you very much for discussion